नमस्कार दोस्तों, मैं हैरी Study point 6 पर आप सभी का स्वागत करता हूं। आज हम पढ़ने वाले हैं कुछ ऐसे प्रश्न जिनमें से कुछ के ही आंसर आप शायद दे पाएंगे और ऐसे प्रश्न आपको किसी भी एग्जाम या इंटरव्यू में देखने को मिल जाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चलिए, हमारा पहला प्रश्न है, ऐसा कौन सा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है? अगर आपको इसका आंसर पता है तो कमेंट बॉक्स में इसका जवाब ज़रूर दीजिएगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा नेपाल। नेपाल ऐसा देश है जो आज तक किसी का गुलाम नहीं हुआ है। चलिए नेक्स्ट, मनुष्य कितने प्रकार की खुशबू को महसूस कर सकता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा पचास हज़ार से भी ज़्यादा। चलिए अगला प्रश्न है, ऐसी कौन सी चीज़ है जो दिन रात चलती रहती है? ऐसी कौन सी चीज़ है जो दिन और रात चलती रहती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा घड़ी या समय, जो कि दिन और रात चलती रहती है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा जानवर है जो बोल नहीं सकता? तो इसका सही आंसर हो जाएगा जिराफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, काला गुलाब किस देश में पाया जाता है? इसका राइट आंसर हो जाएगा तुर्की देश में। काला गुलाब तुर्की देश में पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक फिल्म बनाने में लगभग कितना समय लग जाता है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा छः से आठ महीने का। एक फिल्म बनाने में लगभग छः से आठ महीने तक का समय लग जाता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, नई गाड़ियों की नंबर प्लेट पर ए एफ क्यों लिखा होता है? राइट आंसर हो जाएगा अभी कागज़ नहीं बना है, इसलिए नई गाड़ियों के नंबर प्लेट पर ए ऑब्लिक एफ लिखा जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन है जो हमारे घर की औरतों के सामने सीटी बजाता है फिर भी हम कुछ नहीं बोलते हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा प्रेशर कुकर। ठीक है, उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, वह क्या है जिसे आगे से बनाया है ईश्वर ने और पीछे से बनाया है इंसान ने? वह क्या है जिसे आगे से तो बनाया है ईश्वर ने लेकिन पीछे से बनाया है इंसान ने? तो क्या हो जाएगा? बैलगाड़ी, बैल प्लस गाड़ी। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा कौन सा फल है जो मीठा होने के बाद भी बाजार में नहीं बिकता है?
इसका राइट आंसर हो जाएगा मेहनत का फल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में आलू की खेती नहीं की जाती है? ऐसा कौन सा देश है जहाँ पर आलू की खेती नहीं की जाती है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा बेनिया देश में। बेनिया नाम के देश में आलू की खेती नहीं की जाती है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस जानवर को हर वस्तु दोगुनी बड़ी दिखाई देती है? किस जानवर को हर वस्तु दोगुनी बड़ी दिखाई देती है? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा हाथी। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, मिसाइल मैन के नाम से किसे जाना जाता है? आप सभी को पता ही होगा। इसका राइट आंसर हो जाएगा doctor A P J Abdul Kalam. Doctor A P J Abdul Kalam को मिसाइल मैन के नाम से जाना जाता है। ठीक, और इन्होंने पोखरण किया था उन्नीस सौ बहत्तर में। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश का कानून सबसे कठोर माना जाता है? ये भी आपने पढ़ा होगा कई बार। इसका सही आंसर हो जाएगा सऊदी अरब। सऊदी अरब का कानून बहुत ही कठोर होता है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश के लोग अधिक परिश्रमी माने जाते हैं? कौन से देश के लोग अधिक परिश्रमी होते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा जापान। जापान के लोग अधिक परिश्रमी रहते हैं। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा तेईस मार्च को। तेईस मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, पृथ्वी पर कुल कितने महासागर हैं? तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाँच महासागर। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, किस देश में एक भी न्यूज़ चैनल नहीं है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग्रीक देश में। ग्रीक देश में एक भी न्यूज़ चैनल नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा कौन है जिसके चार टांगे होते हुए भी वह चल नहीं सकता? इसका सही आंसर हो जाएगा टेबल। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पेड़ की लकड़ी सोने से भी ज़्यादा महंगी होती है? तो ऐसा कौन सा पेड़ है जिसकी लकड़ी सोने से भी ज़्यादा महंगी है? तो इसका सही आंसर हो जाएगा लाल चंदन की लकड़ी, जो कि सोने से भी ज़्यादा महंगी होती है। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, किस पक्षी के पंख नहीं होते हैं? इसका सही आंसर हो जाएगा कीवी। कीवी पक्षी के पंख नहीं होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा कौन सा जीव है जो बच्चे पैदा करने के बाद तुरंत मर जाता है? इसका सही आंसर हो जाएगा बिच्छू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, जीरो का आविष्कार किस देश ने किया?
ये क्वेश्चन खास इम्पोर्टेंट हो जाएगा और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि जीरो का आविष्कार सबसे पहले किस देश ने किया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा भारत। जीरो का आविष्कार सबसे पहले भारत ने किया। चलिए उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन, ऐसा कौन सा फल है जिसमें सभी विटामिन पाए जाते हैं? तो ऐसा कौन सा फल हो जाएगा जिसमें सारे विटामिन पाए जाते हैं? इसका राइट आंसर हो जाएगा पपीता। पपीता में सारे विटामिन पाए जाते हैं। चलिए आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, ऐसा कौन सा शब्द है जिसे हम लिख सकते हैं लेकिन पढ़ नहीं सकते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा नहीं। नहीं ऐसा शब्द है जिसे हम लिख सकते हैं लेकिन पढ़ नहीं सकते हैं। तो आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले नए वीडियो के साथ। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो वीडियो के नीचे दिए गए लाल कलर के सब्सक्राइब बटन को दबाएं और पास में लगी बेल आइकन को भी दबाएं। ताकि जब भी हम नए वीडियो अपलोड करें तो इनकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिल सके। तब तक के लिए धन्यवाद।